आज के इस टू स्टेप facial में हम हमारे स्किन को पॉलिशिंग करेंगे कॉफ़ी के साथ में, जो ब्राइटनिंग करती है हमारी स्किन के जितने भी इम्प्योरिटीज़ होती है उसको हटा के बहुत बढ़िया से एक निखार देती है, क्योंकि इसमें पाया जाता है एंटीऑक्सीडेंट जो हमारी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन करते हैं। अगर आपकी स्किन के ऊपर डार्क स्पॉट्स हैं, पैचेस हैं, स्किन बहुत ज़्यादा रफ हो गई है या फिर स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा डलनेस है, तो आज के इस टू स्टेप facial को आपको करना है। किस तरह से करना है, बहुत ईजी है। इसमें है आलमंड क्रीम जो कि भरपूर मात्रा में विटामिन ई से भरपूर होती है और हमारी स्किन के ऊपर एक बहुत नेचुरल वाला ग्लो देती है, शाइन देती है, पिगमेंटेशन एक्ने के ऊपर भी काम करती है और एजिंग के प्रोसेस को भी स्लो डाउन करती है आज की ये क्रीम।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग अच्छे होंगे और वेट कर रहे होंगे कि आज मैं आखिर क्या लेके आने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने कमेंट सेक्शन में काफ़ी लोगों को हिंट दे दिया था कि जो लास्ट वाला मेरा वीडियो था, जो आलमंड ऑयल था, उसको हमें आगे कैसे यूज़ करना है। जी हाँ, जो आलमंड मिल्क हमारा बच गया था, मैंने उस टाइम पर भी बताया था कि इसको आपको सेव करके रखना है फ्रिज में, क्योंकि ये नेक्स्ट रेमेडी में हमारे काम आने वाला है। तो लीजिए, मैं लेके आ गई हूँ वो वाली रेमेडी जो आपकी स्किन को ना सिर्फ वाइट एंड ब्राइटन करेगी, एजिंग के इफेक्ट को कम करेगी, फाइन लाइंस अगर आ गई हैं धीरे धीरे फेड आउट करेगी, पिगमेंटेशन के ऊपर काम करेगी और स्किन को एकदम चमकदार एक ग्लो देने का काम करने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी, किस तरह से मैंने इसको बनाया है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको रिमाइंड करा दूं, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना आगे मत बढ़िएगा, बहुत अच्छे वीडियोस आते हैं। लाइक कर दीजिएगा वीडियो देखने के बाद में, जो कि ऑब्वियस है, और बेल आइकॉन दबाइएगा सारे वीडियो देखने के लिए जितने भी आगे आने वाले हैं, क्योंकि मेरे वीडियोस कंटिन्यू आते हैं बिना किसी हार्मफुल केमिकल के, बिना किसी प्रिजर्वेटिव के, और बहुत बढ़िया रिजल्ट देते हैं। आगे बढ़ते हैं, आज की रेमेडी को देखिए क्या-क्या सामान इसमें लगने वाला है।
सबसे पहला स्टेप है कॉफ़ी, जो कि है स्क्रबिंग के लिए। तो हम ले लेते हैं एक चम्मच कॉफ़ी, इसमें पाए जाते हैं गुण एंटी एजिंग से भरपूर। दूसरा है हमारा आज का ओट्स पाउडर। ओट्स पाउडर कैसे बनाना है आप मेरे पहले के वीडियोस में चेकआउट कर सकते हैं। ओट्स को ग्राइंड कर लीजिए और उसका इस तरह से आप पाउडर फॉर्म में इसको बना के रख लीजिए, बहुत बेनिफिशियल होता है। इसको हमने बनाना है रॉ मिल्क के साथ में। ये तीनों चीज़ें मिलके हमारी स्किन के ऊपर white and brighten, polishing and anti inflammatory से प्रॉपर्टी से भरपूर काम करने वाली हैं, जो कि आपके एक्ने को ट्रीट करेंगी, डार्क सर्कल को हटाएंगी, सन टैनिंग को रिमूव करेंगी, पॉलिशिंग करने का काम करेंगे आपकी स्किन के ऊपर से, क्योंकि इसमें पाई है हमने जो कॉफ़ी, कॉफ़ी में पाया जाता है कैफीन, और कैफीन हमारे स्किन के लिए बहुत बढ़िया काम करता है, पॉलिशिंग करता है। स्किन के जितने भी डार्क स्पॉट्स होते हैं, ब्लैकनेस होती है, डेड स्किन सेल होते हैं, उन सबको कॉफ़ी बहुत बढ़िया से रिमूव करती है। साथ में है इसमें ओट्स। ओट्स के अपने बेनिफिट्स होते हैं जो कि हमारी स्किन के ऊपर से जितनी भी इम्प्योरिटीज़ होती हैं उनको हटाते हैं।
तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा स्क्रबिंग। देखिए, स्क्रबिंग हमारी स्किन के लिए बहुत नेसेसरी होता है। वीक में कम से कम दो से तीन बार आपको स्क्रबिंग ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि स्क्रबिंग करने से हमारे जो ब्लैक हेड वाइट हेड होते हैं, स्किन के ऊपर एक डेड स्किन की लेयर इकट्ठी हो जाती है, वो हमारे स्क्रबिंग वाले पोर्शन से ही जाती है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले रेमेडी को स्टार्ट करने से पहले आपको अपने फेस को क्लीन करना है। देखिए, मैं तो अभी क्लीन करके आई हूँ पूरी तरह से अच्छे से, क्योंकि आपको मेरे फेस पे दिख रहा होगा। तो अगर आपको नहीं मालूम है कि कैसे करना है, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो मैं बता देती हूँ कि आपको लेना है रॉ मिल्क। दो चम्मच रॉ मिल्क ले लीजिए, कॉटन के साथ में उसको अपने पूरे फेस के ऊपर अप्लाई करिए। दो मिनट की हल्के हल्के हाथ से मसाज दीजिए और बस, हटाना नहीं है आपको, उस रॉ मिल्क को अपने फेस पर ही रखना है, क्योंकि उसमें पाया जाता है लैक्टिक एसिड, जो हमारी स्किन को ब्राइटन करने का, वाइटन करने का काम करता है, आपके स्किन टोन को भी इम्प्रूव करता है। अगर आप रॉ मिल्क ऐसे भी पूरे दिन में दो से तीन बार लगा लेते हैं अपने फेस पे, आपकी स्किन का टेक्सचर इंप्रूव होता है, ये मैं आपको रिमाइंड करा देती हूँ, ठीक है। उसके बाद हमारा सेक्शन है स्क्रबिंग का। तो जैसे मैं ये स्क्रबिंग लगा रही हूँ, बस आपको ऐसे ही लगाना है इसको अच्छे से अपने फेस के ऊपर। अगर आप चाहते हैं तो अपनी नेक के ऊपर भी कर सकते हैं, ओके। तो इस तरह से आप पहले इसको लगा लीजिए बढ़िया से। अब स्क्रबिंग वाले पोर्शन में हमें क्या-क्या मिलने वाला है जी, ये मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप पहली बार स्क्रब कर रहे हैं, स्क्रब करने के बाद में आपको ऐसा लगेगा आगे का तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, कोई क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्क्रबिंग के पोर्शन में हमारी स्किन इतनी ज़्यादा सॉफ्ट, इतनी ज़्यादा स्मूथ हो जाती है, इतनी ज़्यादा क्लियर हो जाती है कि हमें लगता है कि पॉलिशिंग हो गया हमारा फेस। आपने देखा होगा, आप मार्केट में हज़ार हज़ार रुपए की पॉलिशिंग करा के आओ, उसके बाद आपको जो एक ही दिन का वो रिजल्ट मिलता है वो आपको घर में दो रुपए की कॉफ़ी से मिल जाता है। सिर्फ टू रुपीज़ की कॉफ़ी के साथ में आप अपनी स्किन को पॉलिशिंग कर सकते हैं बहुत बढ़िया से, स्क्रब कर सकते हैं बहुत बढ़िया से। अपनी स्किन के ऊपर जितनी भी प्योरिटीज़ होती हैं, मतलब इनप्योरिटीज़ जो हमारी स्किन के ऊपर इकट्ठी हो जाती है, डेड स्किन की जो लेयर इकट्ठी हो जाती है, उसको ये हटाता है स्क्रबिंग वाला पोर्शन, ठीक है। स्क्रबिंग बहुत नेसेसरी होता है हमारी स्किन के लिए, वीक में दो से तीन बार आपको ज़रूर करना चाहिए। अब इसमें मैंने क्योंकि डाला है ओट्स, ओट्स में पाए जाते हैं एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में, जो हमारी स्किन को बहुत बढ़िया से चमक देते हैं, प्योर करने का काम करते हैं, सॉफ्टन करते हैं आपकी स्किन के ऊपर से जितनी भी इनप्योरिटीज होती हैं उनको हटाता है और चमक दे के आपकी स्किन को एकदम नीचे से जो हमारी अंदर एक जो स्किन होती है प्योर वाली, उसको लाने का काम करता है बाहर, क्योंकि ऊपर से वो डेड स्किन को हटा देता है और आपको देता है एक बहुत ही सॉफ्ट सप्पल सी स्किन। इतनी नेचुरल ग्लो आपको अपने चेहरे के ऊपर दिखेगा स्क्रबिंग के पोर्शन के बाद में कि आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि कुछ और हमने करने की ज़रूरत है। अब हम कर लेते हैं दो मिनट की स्क्रबिंग। आपको स्क्रबिंग करते वक्त इस बात का ध्यान देना है कि आपको अपने जो लिप्स का एरिया है, नोज़ का ये जो साइड्स है और ये जो फॉरहेड है, ये साइड वाला एरिया, यहाँ पर आपको ज़्यादा करनी है, थोड़ी सी हार्ड करनी है, ठीक है। आपको चीक्स के ऊपर उतना करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि चीक्स ऑलरेडी हमारे स्मूथ होते हैं। हमारी हार्ड वाली स्किन का जो पोर्शन होता है वो ये वाला होता है जिसको हम टी लाइन बोलते हैं, मतलब ये वाला और ये सेंटर वाला, ठीक है। तो आपको अपनी नोज पे, अपनी लिप्स पे, इवन अपनी लिप्स के ऊपर भी आपको स्क्रबिंग ज़रूर करनी है क्योंकि हम लगाते हैं लिपस्टिक जो हमारी स्किन के ऊपर डेड लेयर को इकट्ठा करती है। कभी भी आप नोटिस करिए, जब भी आप आ, आ, अपना ये लिपस्टिक हटाते होंगे उसके बाद आपको अपनी स्किन के ऊपर एक लेयर दिखती होगी जिसको अगर आप ऐसे रब करेंगे तो हटती है, ठीक है। तो ये स्क्रबिंग वाले पोर्शन में वो चीज़ हमारी स्किन से बहुत बढ़िया से बहुत सॉफ्टली निकाल देता है। तो इस तरह से आपको दो मिनट की स्क्रबिंग कर लो बढ़िया से, ओके। ये ये हो गया, मेरा हो गया है। आपको इस तरह से तीन से चार मिनट तक आपको रब करना है अपने फेस को बढ़िया से, ताकि अच्छे से आपका फेस जो है वो स्मूथ हो जाए, ओके। ये लो, देखिए हम हमने जो इसमें दूध डाला है, दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन को बहुत बढ़िया से ब्राइटन करने का काम करता है, आपके स्किन टोन को इम्प्रूव करेगा। अगर आपका स्किन डल लगता है बहुत ज़्यादा, आप रॉ मिल्क ज़रूर यूज़ करिए, बहुत अच्छा आपको इफेक्ट देगा। अब मैं इसको वॉश करके आती हूँ, उसके बाद हम हमारा फेशियल स्टार्ट करते हैं। देखिए कितना बढ़िया, एकदम क्लीन एकदम आपको लगेगा कि यस यही वाला ग्लो चाहिए। लेकिन स्क्रबिंग में ही नहीं रुकना है, हमें नेक्स्ट स्टेप पर भी जाना है क्योंकि आज का फेशियल है हमारा पूरा फेशियल जो कि बहुत बढ़िया रिजल्ट देता है और काफ़ी दिन तक ये आपके शाइन करता रहता है आपके फेस के ऊपर। आपको ऐसा नहीं है कि आज लगाया है आज ही आया है, नहीं, ये काफ़ी दिन तक आपकी स्किन के ऊपर अपना ग्लो देता रहता है। तो अब बढ़ते हैं हम हमारे सेकंड स्टेप के ऊपर जो कि है हमारा आज का क्रीम। किस तरह से मैंने बनाया है एक बार चेकआउट करिए।
इसके लिए हमने लेना है वही आलमंड मिल्क जो मेरी लास्ट वाली क्रीम जो मैंने बनाई थी रेमेडी उसमें बच गया था, वही मैंने रखा हुआ है। तो उसका दो से तीन चम्मच है, तो हम आज की रेमेडी के लिए ले लेते हैं, दो चम्मच काफ़ी रहेगा। आलमंड में पाए जाते हैं विटामिन ई जो कि बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं हमारी स्किन को वाइटन करने के, लाइटन करने के, क्योंकि विटामिन एक बहुत विटामिन ई जो होता है वो ग्रेट एंटीऑक्सीडेंट होता है जो का हमारी स्किन के अंदर जो नेचुरल वाला कॉम्प्लेक्शन होता है उसको बाहर लाने का काम करता है। अब मैंने इसमें डाला है एक चम्मच मसूर दाल का पाउडर। आप ये बाहर से भी खरीद सकते हैं, घर पर भी बना सकते हैं। तो ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी स्किन के ऊपर पॉलिशिंग के साथ में हमारी स्किन को ब्राइटन करने का काम करेंगी। इसके साथ कुछ चीज़ें हैं जो हमें इसमें ऐड करनी है, वो ऑप्शनल्स हैं, अगर आपके पास हैं तो आप डाल सकते हैं। पहला है रोज़ पील पेटल पाउडर।
अगर आपके पास फ्रेश हैं तो आप पत्तियां इसमें क्रश करके डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। साथ में मैं इसमें बीट रूट पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास फ्रेश बीट रूट जूस है तो आप यहाँ पर उसको ऐड कर सकते हैं। तो आपको थोड़ी सी मसूर दाल का जो पाउडर है उसको थोड़ा ज़्यादा करना पड़ेगा क्योंकि वो पतला हो जाएगा, जो हमें नहीं चाहिए। तो मैंने लिया है पाउडर वन फोर्थ स्पून आप बोल सकते हैं इसको। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसमें एक कैप्सूल विटामिन ई का ऐड कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी जो हमने बादाम का मिल्क इसमें डाला है उसमें भी विटामिन ई है, लेकिन अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप एक कैप्सूल उसमें डाल सकते हैं, नहीं तो आप ऑलिव ऑयल भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आप कोकोनट ऑयल प्लीज़ यहाँ पे अवॉइड करिएगा, अगर वर्जिन कोकोनट ऑयल है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप अपना ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं, बादाम का तेल यूज़ कर सकते हैं, विटामिन ई यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैंने लिया है तीन से चार ड्रॉप्स ऑलिव ऑयल की। मैंने विटामिन ई का कैप्सूल आज इसमें ऐड नहीं किया है। तो ये हो गया हमारा। अब इसके साथ में हम इसको बनाने वाले हैं दही के साथ में। दही हमारी स्किन के ऊपर लैक्टिक एसिड के साथ में जो काम करने वाला है, मतलब ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी स्किन को ब्राइटनिंग के इफेक्ट देंगी, जो हमारी स्किन के ऊपर एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन करेंगी, वाइटन करेंगे आपके कॉम्प्लेक्शन को, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट है, इसमें विटामिन ई है और ये हमारी स्किन को फेयर करने का, हमारी स्किन को स्मूथ करने का बहुत बढ़िया वाला एक क्रीम तैयार हो गया है। तो ये हमारी ऐसी क्रीम है जो ना सिर्फ आपकी स्किन को पॉलिशिंग करेगी, ब्राइटन करेंगी, आपकी स्किन के ऊपर आपकी स्किन के स्कार्स को लाइटन अप करेंगी और आपके जो डार्क स्पॉट्स हैं उसको हटाएगी।
तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की फेशियल क्रीम किस तरह से लगाना है। बहुत सिंपल है। इंग्रेडिएंट मेन होते हैं किसी भी फेशियल में और इसमें जो इंग्रेडिएंट है वो तो सुपर्ब है। सुपर्ब इन द सेंस उसमें विटामिन ई पूरा का पूरा मात्रा में है, मतलब जितना विटामिन हम ढूंढ सकते हैं उससे कहीं ज़्यादा विटामिन आज के हमारे इस फेशियल में है।
अब हमें इस क्रीम को अच्छे से अप्लाई करना है और फेशियल के थोड़े से स्टेप्स हमें यहाँ पे फॉलो करने हैं, क्योंकि ये हमारे एजिंग के प्रोसेस के ऊपर भी है। तो हमें फेशियल के स्टेप्स जो हैं उनको फॉलो करना होगा। राउंड राउंड सर्कल में घुमाइए अपने फेस के ऊपर अपने हाथ को। आप इस फेशियल क्रीम को अपने नेक के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। लिप्स के आसपास का एरिया, नोज़ के आसपास का एरिया एंड फॉरहेड जो होता है ये मेन होता है, ठीक है, क्योंकि चीक्स हमारे ऑलरेडी सॉफ्ट नहीं होते हैं, बाकी हमें हमारे इसी एरिया के ऊपर ज़्यादा वर्क करना पड़ता है क्योंकि रफनेस बहुत ज़्यादा इस एरिया पे होती है, ठीक है। तो हमें मसाज करते वक्त हर स्टेप को तीन तीन बार फॉलो करना है। हर स्टेप तीन बार होगा, मतलब पहले सारे स्टेप एक बार कर लीजिए, फिर दोबारा से सारे स्टेप दूसरी बार, फिर तिबारा से सारे स्टेप तीसरी बार। तो मतलब इस तरह से आप तीन बार इन स्टेप्स को आपको फॉलो करना है, जैसे कि मैं कर रही हूँ। आप अपने हाथों को रब करके अपनी आंखों के ऊपर लगाइए, बहुत अच्छा इफेक्ट देता है वो आपकी स्किन को, क्योंकि ये हमारी स्किन को हीट पहुंचाता है और हीट पहुंचाने से हमारे जो सेल्स होते हैं वो एक्टिव होते हैं और वो बहुत बढ़िया से हमारी जो क्रीम्स जो भी हम फेशियल अपनी स्किन पे अप्लाई कर रहे हैं उनको वो ऑब्जर्व करता है।
अब क्योंकि ये आ, हमारे फाइन लाइंस के लिए भी है, हमारे बुढ़ापे के ऊपर भी ये पैक काम करने वाला है, तो आपको अपने जॉ लाइन के ऊपर ज़रूर करना है, अपने फॉरहेड के ऊपर, अपनी आईज़ के आसपास जो फाइन लाइंस होती हैं उनको भी ख़त्म करने के लिए हमें प्रॉपर इसके सारे स्टेप्स फॉलो करने हैं। तो जिस तरह से मैं कर रही हूँ, बस ऐसे ही आपको सात से आठ मिनट के एक बढ़िया वाली मसाज अपने चेहरे को देनी है। मसाज करने के बाद में हमें इसी पैक को, जो क्रीम हमारी बच गई है, इसी को हमें अपने फेस पे थोड़ी सी मोटी लेयर लगानी है। मतलब जो बचा हुआ जितना भी मटेरियल है उसको आपको अपने फेस पे अप्लाई करके एज ए फेस पैक अब हम इसको रखने वाले हैं। इसको ड्राई करने में कम से कम 10 से 12 मिनट जाएंगे, लेकिन पूरा ड्राई नहीं करना है, सेमी ड्राई करना है, ठीक है। तो सेमी ड्राई होने तक हम अपने फ़ैन वैन के नीचे आप बैठ जाइए, बढ़िया से इसको लगा के, और उसके बाद में इसको वॉश करते हैं।
आ गई हूँ। अब हमारा फाइनल स्टेप है, वो है हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करना। देखिए, बहुत बार होता है, बहुत लोग बोलते हैं हमारी स्किन तो ऑयली है, हमें मॉइस्चराइज़र नहीं लगाना है, लेकिन यहीं पर वो अपनी स्किन को लेके गलती कर जाते हैं कि हमें मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाना चाहिए, चाहे हमारी स्किन ऑयली क्यों ना हो। बस आपको इस बात का ध्यान देना है कि उसमें बहुत ज़्यादा ग्रीसीपन ना हो जो भी आप मॉइस्चराइज़र लगा रहे हैं। अब मैं लगाने वाली हूँ मेरी ही बनाई हुई क्रीम, जो कि मैंने अभी लास्ट वीडियो में बनाई है, और मैं ऐसी क्रीम्स हर हफ्ते बनाती हूँ मेरी स्किन के लिए। इंग्रेडिएंट अलग होते हैं, लेकिन मैं क्रीम ज़रूर बनाती हूँ अपनी स्किन के मॉइस्चराइज़र को बनाए रखने के लिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जितनी स्किन आप मॉइस्चराइज रखेंगे उतना उसके ऊपर रिंकल्स, फाइन लाइंस कम बनेंगी, कम दिखेंगी। एजिंग का जो प्रोसेस होता है वो स्लो डाउन होता है। और क्योंकि मेरी बनाई हुई जो क्रीम्स हैं, मैं उनमें ज़्यादातर वो चीज़ें यूज़ करती हूँ जो हमारे एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन करती हैं। तो इस क्रीम का लिंक मैं ऊपर दे रही हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी दे रही हूँ, आई बटन पे भी दे रही हूँ। इसको जाके बनाइए, लगाइए, बहुत बढ़िया क्रीम है। और इसी का ही बेटर है जो कि आज हमने यूज़ किया है आलमंड मिल्क, इसी क्रीम का था। और ये मैं क्रीम अब लगाने वाली हूँ। इसी के साथ में अब मुझे दो मिनट की मसाज करनी है। आपको भी कम से कम दो से पाँच मिनट मसाज ज़रूर करनी है अपने चेहरे पर इस क्रीम के साथ में। तो ये अप्लाई करते हैं। इतना बढ़िया रिजल्ट आता है जब हम डी आई वाइज करते हैं और उनमें कुछ भी ऐसा केमिकल नहीं होता है जो साइड इफेक्ट दे। हो सकता है किसी को कम रिजल्ट मिलेगा, किसी को ज़्यादा भी मिल सकता है। हर किसी की स्किन टाइप अलग होती है, तो प्लीज़ अपनी स्किन के अकॉर्डिंग ही आप भी सोचिएगा कि अपनी स्किन के अकॉर्डिंग ही आपको मिलेगा। क्या पता आपको ज़्यादा मिल जाए, मुझे कम मिल रहा हो, ऐसा भी हो सकता है। आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा ये मैं जानती हूँ। इसको करिए और आके मुझे इसका रिव्यू ज़रूर दीजिए। सब्सक्राइब बटन दबा दिया था या अभी भी भूल गए हैं, जाने से पहले दबा के जाइए सब्सक्राइब का बटन, बहुत बढ़िया वीडियोज़ आते हैं। बाय।